आप सभी का Civil Services with Zaki में स्वागत है और जैसा कि आप जानते हैं कि परभुक भागौलिक अबधारना स्रिंखला हमारे चल रहा है और ये चलेगा क्योंकि इसमें हमने ये कोशिस की है कि आपके कोई भी कंसेप्ट धुगों से संबंदित अगर होगा तो उसको क्लियर करेंगे औ और अगर आप चाहते हैं कोई कंसेप्ट आपका किलियर हो तो आप कमेंट में लिखें कि सर हमको इसके बारे में सबजना है मैं उस पे सांदार तरीके से वीडियो बना के दूँगा एनिमेशन से दूँगा ताकि आपको रटने की कभी जरूरत ने पड़ेगी वह कंसेप् तो चलिए हम देखते हैं कि आज जो हमरा विश्टे है फृत्वी के चार मंडल क्या है अ। चर्चा करते हैं तो जब पृत्वी एक सिस्टम के तौर पर काम करते हैं एक टंत्र की रूप में जिसमें पधार्थ और उर्जा का अस्ठानांत्रन होता रहता है या तो अस्ठा जल और वायू यह हम जिस पराते पर त्रवी उसके साथ जल और वायू यह तीन चीज हैं यह हमारे जीवन को परभावित करते हैं इसी तरह की पर्णालिया जो एंग आती हे से लुट होती है यह है वह परिवर्तन तंत्र के भीतर हो या आंत्रिक रूप से उत्पन होते हूं इसका मतलब है कि यह परभावित करें तो चलिए देखते हैं कि पृत्वी के आखर यह चार मंदल है क्या है इस पर चर्चा करते हैं तो पृत्वी में चार अती व्यापी छेत्र है यह एक दूसर से परती एक आन तीनों मंदल है तो वह तीनों मंदल के साथ इंचर्क्ट करता रहता है नत्रिया करते रहते हैं तो वाईं मंडल में prius में जादार्ट हम लोग जानते हैं किphem słuा कि परतुम्स अ करता है उसी तरह से अस्थल मंदल जो हमारा ठोस पुर्थवी है और जीव मंदल हम उसको कहते हैं जिसमें जीव सामिल है वो सभी अस्थानों पर पाये जाते हैं आपके भूमी में भी पाये जा सकते हैं भूमी के नीचे भी पाये जा सकते हैं महासागर के आता गराईयों में भी पाए जा सकते हैं मसा अगर के ईपर भी पाए जाते हैं तो यह सारा ये एरिया इस हो जाता है तो चलिए एक एक करके एक इस इस प्रेंगे आज अगर उस तो आपको नज़र आएगा हाइड्रों इसको एक करके दएक सबसे पहले यह हमारा relief नाट्रोजन औरрем तो यहले नापर टलब या 100 km की दूरी तक इसकी सगनता है उसके बाल यह कम हो और आप देखेंगे तो बाहरी आंत्रिक्ष का अनुमानी नहीं है यानुमानी यहोρ जाया चाईगे किया होगा आपका आउटर इसक्ष हो जाएगा बाहरी आंत्रिक्ष हो जाएगा तो आप देखेंगे कि अगर संप्सशनाल से बालेट मोकि के राता हैं तो अगर 42 प्रदिशवेर और देखें, उस हमें जल्वास्प के परिवरत तंसील मात्रा भी उती यह बाइम्ट करता है करता है ऐसी वह देखेंगे जैसा कि मैंने बताया कि 100 क्लो मीटर जब आप जाएंगे तो आपको ऐसा दिखाए देगा यानि 100 km के बाद हमारा श्रू हो जाता, यानि आप अर्थ से जाएंगे, यह जो आप बादल देख रहे हैं, यह बादल कितना होता, 10-12 km के उपर होता, यानि 10-12 km पे आप जाएंगे तो यह बादल आपको नजर आ जाएगा, अगर कभी आप प्लेन से सफर करेंगे तो आपक तो वहां से आंत्रिक्ष का सीमा शुरू होना होता है तो नॉर्मली इसको डिफाइड किया गया और इसको पताया गया तो इसको कहा गया यह जो आप देख रहें अर्थ का जो बाइव मंडल है और इस पेस है उसके बीच की बॉंडरी को कहा गया कार्मेल लाइन तो चलिए द जिए आपको कार्मन- लाइन है तो मतलब रिखा आप इसको कह सकते हैं तो यहां से आपका आंत्रिक्ष और पिर्थवी कर्भाएओ मंडल और आंत्रिक्ष की और चलिए आगे देखनें हम लोग कि दूसरे स्थेर जिसको हम यह आपका बायोएस्वेर कहलता है तो यह बायोएस्वेर है अब हम देखेंगे बायोएस्वेर के बारे में जीम मंडल कहते हैं तो मानव सहीद सभी परकार के प्रिथवी के सतय से उपर प्रिथवी के सतय के नीचे सागर के अधा हघराई में मौध लोसी होता है तो आप डेखेंगे उचीब मन्दल बायो मंदल से लगवख 10 किलो मीटर उपर आपको मिल सकता है और नीचे जाएंगे तो जो पाणों के बीच दरार होता है तो उसके नीचे उसके काफी नीचे तक भी आपको व्यिश्मopen सब्डक्र चोटे ऐस्तानों तक पहला तो हम जो देखते हैं जिसको मेट सकते हैं जैसा कि यहां, आ बायोंस ये स्वेर में देख होते हैं चाहे वो रघे ओ वो साधह या जीव मंदल कहलाता क्या चली चीव मंदल लोग देख लिए जल मंदल या उडर मनदल या रजार आप देख रहें डीज और आफ रर आपका और तो हैंगा रीट में देख के तो इसने सागरोग्र मदल ध्लैसियरोग़ जीलों नदियों आदर भूमी धूजल मिटी में नमी बादलों का पानी वायु मंडल की नमी इस सारा चीज जल मंडल के अंतरगत आता है तो हम देखते हैं कि पृत्वी का लगभग संतानवे परतिशत भाग जो है वो महा सागरूम है और खारा पानी के रूप में है और अग गांड वाटर में सबसे ज्यादा मीठे जल है जबके देखेंगे जीलों और नदियों में इसकी मात्रा बहुत कम है और इस जील और नदी में आगर हम देखें तो नदी में सबसे कम है वैसे देखने में तो आपको लगए है कि नदी इतनी बरी है गंगा इतना बरा है इसम को नदियों में होता है चाहिए वो आमेजन रिवरी की नगओ मों तो यह हमेंसा याद रखिएगा अगर कभी प्रिक्षा में अपूछे तो यह हमेंसा याद रखिएगा तो चलिए अब जल मंडल के बाद हम चलते हैं लीठो एस्पेर या अस्थल मंडल जिसको बोलते हैं यह वाला सबसे नीचे वाला अस्थल मंडल जिसको लीठो एस्फेर कहा रहता है तो चलिए अस्थल मंडल जो है आम तोर पर पृत्वी जो है पृत्वी के ठोस भाग उपरी हिस से क्रिसको संदर यानि जो भी पृत्वी का सॉलिड पार्थ है उसको यह अस्थल मंदल करता है और हम देखेंगे अस्थल मंदल में क्या होता है भूपरपटी और उपरी मेंटल का उपरी भार यानि सबसे उपर का मेंटल यानि उपरी मेंटल का उपर भार यानि अपर मोस्ट मेंटल ए में ही होता यह आप देखेंगे असी लिए ठोस पृत्वी ततां अग्ज दो Theo KV R लग है यानि आप चाहें तो अस्था मंदल वायू मंदल जल जीव मंदल का अगा बाटने लगेंगे तो नहीं बढ़ सकता क्योंकि जीम मंडल आपका वायो मंडल में मौझूद है जीम मंडल आपका अस्तल मंडल में में भी मौझूद है जी मंडल आपका जल मंडल में मौझू तो हर लंडल एक दूसरे से इंट्रैक्टक्ट करता है आप जल द आने मंडल को से करें कर सकते जो वैं यह मंडल लो में यह में उसमें जल मौझूद ऑप देखेंगे तो इस न उसका दिर्फ एप्नेट और गैस आपको इन विलकेन की रपेंश चिरुप फीर के पास में दो चार हुनदल में चारों मंडल गवर्णन किये हैं लेकिन अगर आपको और इसके विस्तरी जानना है तो आपको आपको बारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसको दूसरों तक पहलाई है चुकि इसके बाद हम वायू मंडल पे इस पेस्पिक वीडियो लाने वाले हैं और यह हमारा वाय सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए इस सब के लिए वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्नबाद मिलते हैं अगले वीडियो में अगले